दोस्तों, त्योहारों का सीज़न चल रहा है तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही tasty mithai की recipe, जिसे आप इंस्टेंट बनाकर तैयार कर सकते हो। ये mithai बहुत जल्दी बन जाती है। इसे बनाने के लिए ना तो आपको चाशनी बनानी है, ना ही मावे की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही गैस पर घंटों समय बिताना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं ये mithai बिना गैस जलाए बनाऊंगी, तो video को पूरा देखना और इन्जॉय करना। तो देर ना करते हुए चलिए इस इंस्टेंट mithai को बनाना शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रीतम और आपका स्वागत है Preetam's kitchen में। तो इस mithai को बनाने के लिए हम यहाँ सबसे पहले एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट लेना। ये मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाता है, लेकिन अगर आपके पास ना हो तो सूखे नारियल को भी कद्दूकस करके ले सकते हो। उसके बाद अब मैंने यहाँ एक चौथाई कप चीनी लिया है। मीठा आप अपने टेस्ट के अनुसार ले सकते हो। अब इस mithai में बहुत ही अच्छा सा टेस्ट के लिए और इसे हेल्दी बनाने के लिए मैंने यहाँ 10 से 12 काजू को इस तरह से काट कर लिया है। आप यहाँ काजू की क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हो या अगर आपको काजू का टेस्ट फ्लेवर नहीं पसंद हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। वैसे इसमें काजू का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इसमें फ्लेवर के लिए मैंने यहाँ आधा टीस्पून इलायची पाउडर लिया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको इलायची का फ्लेवर पसंद हो तो डालो, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से पीस लेना। तो ये देखो दोस्तों, मैंने यहाँ सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और इसमें कोई भी चीनी का टुकड़ा नहीं है और ना ही यहाँ काजू का टुकड़ा है। हमें चीनी और काजू को बिल्कुल फाइन पाउडर होने तक अच्छी तरह से पीसना है। अब क्या करना कि एक बड़ा सा बर्तन लेना और पूरे मिक्स को उस बर्तन में ट्रांसफ़र कर देना। उसके बाद मैंने यहाँ आधा कप मिल्क पाउडर लिया है। जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ डेसिकेटेड कोकोनट और मिल्क पाउडर का जो रेशियो है वो बिल्कुल बराबर ही रखना, तभी इसमें टेस्ट जो है वो बैलेंस रहेगा। और मिल्क पाउडर डाला है तो इस mithai में खोए का टेस्ट तो आएगा ही। तो अब बात आती है कि हमें कौन सा मिल्क पाउडर यूज़ करना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने यहाँ कोई ब्रांड का मिल्क पाउडर नहीं लिया है। मैंने यहाँ जो लोकल मिल्क पाउडर आता है वही यूज़ किया है और आप भी यही वाला मिल्क पाउडर यूज़ करना, कोई भी ब्रांड का मिल्क पाउडर मत लेना। इससे क्या होगा कि हमारा जो mithai बनकर तैयार होगा वो बिल्कुल भी च्यूई नहीं होगा। तो चलिए, बातें बहुत हो गई, अब मैं इसमें एक चम्मच घी डालूंगी और घी को भी अच्छी तरह से मिक्स करूंगी। और मैं आपको बता दूं कि मैंने यहाँ सागर नाम का जो लोकल मिल्क पाउडर आता है वही मैंने यहाँ डाला है। अब यहाँ मैंने इस खाने वाले चम्मच से लगभग पाँच से छः चम्मच दूध लिया है इसे बाइंड करने के लिए। तो दूध को धीरे-धीरे डालना और इसे अच्छे से बाइंड करते जाना। हमें यहाँ एक बार में दूध बिल्कुल भी नहीं डालना है, बस धीरे-धीरे करके दूध डालकर एक सॉफ्ट सा डो तैयार करना है।
तो ये देखो दोस्तों, हमारा बहुत ही सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो गया है। तो अब क्या करेंगे कि हम एक कोई सा भी चॉपिंग बोर्ड लेंगे और इसे हमें चिकना करते हुए रोल करना है। ये देखो बिल्कुल इस तरह से ये बहुत ही आसानी से हो जाएगा। बस ध्यान रखने की बात ये है कि हमें इसे हल्के हाथों से रोल करना है, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है तो इसे रोल करने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। ये देखो दोस्तों, यहाँ मैंने बातों ही बातों में इसे अच्छे से शेप दे दिया है। और अब क्या करेंगे कि ये और भी देखने में बेहतरीन लगे और खाने में ज़्यादा tasty लगे, उसके लिए मैंने यहाँ कुछ काजू, बादाम और पिस्ता को पीस कर लिया है और इसमें ये एक pinch cherry red food colour डालकर मिक्स करेंगे और इस पर इस तरह से लगाना और इसे हल्का हल्का प्रेस करना। वैसे ये लगाना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप इसके बिना भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हो। तो ये देखो दोस्तों, मैंने इस पर अच्छे से इसे लगा दिया है। तो अब हम इसे सेट होने के लिए 10 से 15 मिनट के लिए फ्रीज़ में रखेंगे। बस 10 से 15 मिनट के लिए ही रखना, उतने में ही परफेक्टली सेट हो जाएगा। तो ये देखो फ्रेंड्स, लगभग 15 मिनट हो गए हैं और ये अच्छे से सेट भी हो गया है। तो अब हम इसके पीसेस कर लेंगे। तो ये देखो, ये कितनी आसानी से कट रहा है और काटने से ही आपको पता चल रहा होगा कि ये कितना सॉफ्ट है और ये बिल्कुल भी च्यूई नहीं बना है। तो मैंने इसे हाफ इंच की मोटाई में काटा है। तो ये देखो, मैंने इसे प्लेट में निकाल लिया है और इसे मैं कुछ पिस्ता के फ्लेक्स से गार्निश करूँगी। तो आ गया ना देखकर इस मिठाई को मुंह में पानी। अब मैं आपको एक तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखो, ये बिल्कुल मुंह में जाकर घुल जाने वाली मिठाई बनी है। तो फ्रेंड्स, अब आप भी किसी भी ओकेज़न या त्यौहार पर इसे बनाकर मेहमानों को सर्व कर सकते हैं, वो भी बहुत ही आसानी से। तो अगर आपको मेरी मेहनत और मेरी वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगती हो या अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल दबाकर ऑल पर क्लिक ज़रूर करना। इससे मेरी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेंगे। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए बाय। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।